आप सभी को नमस्कार, स्वागत है आप सभी का चैनल astrologer में। आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि ज्योतिष के अनुसार हम कैसे जानते हैं कि नौकरी करना बेहतर है या फिर व्यापार हमारे लिए ज़्यादा अच्छा है। अगर आपको ये तय करने मुश्किल आ रही है कि हमें जीवन यापन के लिए क्या करना चाहिए, नौकरी या व्यापार, तो ऐसे में ज्योतिषी से आप मदद ले सकते हैं। ज्योतिष या यूँ कहें कि एक अनुभवी ज्योतिष आपके जीवन पर ग्रहों के प्रभाव के अनुसार सही कैरियर के चयन करने में आपकी मदद कर सकते हैं। इस video में हम कुंडली में मौजूद ग्रहों की स्थिति के अनुसार जानेंगे कि क्या करना बेहतर है, नौकरी या व्यवसाय, किन चीज़ों को ध्यान में रखना पड़ता है ये जानने के लिए कि नौकरी या व्यवसाय में से क्या करना चाहिए। कई बार हम नौकरी या व्यवसाय चुनने के बारे में भ्रमित होते हैं, जैसे कि जब कोई व्यक्ति नौकरी में समस्या का सामना करना है करता है तो नए कमाई के स्रोत को चुनने के बारे में सोचना शुरू कर देता है और उस समय यह सवाल उठता है कि क्या कोई व्यवसाय करना है या नई नौकरी खोजना है। यही समस्या उन लोगों के साथ भी आती है जो लोग अपनी पढ़ाई पूरी करके आय के स्रोत की तलाश में रहते हैं। बहुत से लोग नौकरी और बिजनेस दोनों को करने के बारे में सोचते हैं। ज्योतिष के माध्यम से हम जान सकते हैं कि जीवन यापन के लिए कौन सी नौकरी या किस सेगमेंट में नौकरी या किस सेगमेंट में व्यवसाय करना बेहतर है हमारे लिए। नौकरी छोड़कर व्यापार में आना बहुत ही मुश्किल निर्णय होता है, क्योंकि नौकरी में एक निश्चित आय सुनिश्चित होती है, लेकिन व्यापार में हर समय जोखिम बना रहता है। इसीलिए यदि कोई भी व्यवसाय करने के लिए नौकरी छोड़ने के बारे में सोच रहा हो तो इससे पहले अच्छी तरीके से सोच विचार कर लेना चाहिए, साथ ही अपनी कुंडली भी दिखवा देनी चाहिए। यह जानना भी अच्छा है कि किस प्रकार का व्यवसाय या कार्य अच्छा रहेगा ग्रहों के हिसाब से, ताकि सफलता आसानी से प्राप्त हो सके। जब भी करियर के लिए कुंडली देखा जाता है तो बहुत सी बातों को ध्यान में रखा जाता है, जैसे कि कुंडली में दसवें घर का अध्ययन बारीकी से किया जाता है कि उस घर पे कौन से ग्रह मौजूद हैं, वो ग्रह कितना, वो घर कितना शक्तिशाली है, उस घर पर किन ग्रहों की दृष्टि है और वो दृष्टि कैसी है।
कुंडली में कौन से ग्रह मजबूत हैं, उनका असर जीवन पर कैसा पड़ रहा है, कुंडली में कौन से ग्रह आय स्थान और लाभ स्थान में मौजूद हैं, जन्म कुंडली में व्यवसाय का भाव कैसा है, ग्रहों के अनुसार व्यक्ति के जोखिम लेने की क्षमता कितनी है, जातक में रचनात्मकता कितनी है ग्रहों के हिसाब से। व्यवसाय या नौकरी करने के बारे में निर्णय लेने से पहले कुछ महत्वपूर्ण बातों को ध्यान में रखना चाहिए, जैसे कि यदि कुंडली में मौजूद ग्रह व्यापार करने के लिए पर्याप्त शक्तिशाली हों तो ही केवल व्यवसाय में प्रवेश करना अच्छा है। यदि ग्रह पर्याप्त शक्तिशाली नहीं है तो करियर के लिए नौकरी चुनना अच्छा होता है। करियर ज्ञान के बारे में निर्णय लेने से पहले विषय के अनुभव पर भी विचार किया जाना चाहिए। शुरुआत में ही बहुत ज़्यादा रिटर्न की अपेक्षा नहीं करनी चाहिए। व्यापार या नौकरी करने का निर्णय लेने के लिए कोई विशेष नियम नहीं है। महत्वपूर्ण निर्णय लेने से पहले अपनी खुद की इच्छा, कुंडली में मौजूद ग्रहों की स्थिति का अध्ययन कर लेना चाहिए। करियर के बारे में निर्णय लेने से पहले अपने स्वयं के व्यक्तित्व का विश्लेषण भी कर लेना चाहिए। यदि आपके पास आकर्षक व्यक्तित्व ना हो, रचनात्मक दिमाग ना हो, साहस ना हो, जोखिम उठाने की क्षमता ना हो, तो व्यापार में बिल्कुल भी प्रवेश नहीं करना चाहिए। कुंडली में जैसे ग्रह हों उसके अनुसार ही नौकरी या व्यवसाय का चुनाव करना सही रहता है। करियर का चुनाव के लिए दशमांश कुंडली का अध्ययन भी कर लेना चाहिए। ज्योतिष के माध्यम से हम बहुत कुछ जान सकते हैं, जैसे कि कौन सा बेहतर है, सरकारी नौकरी या निजी क्षेत्र में नौकरी। क्या प्रोफेशनल बनने में फ़ायदा है, सामाजिक कार्यकर्ता बन के धन, मान, सम्मान आदि कमा सकते हैं, क्या राजनीति में सफलता मिल सकती है, क्या ठेकेदारी के काम में सफलता मिल सकती है, क्या सट्टा बाजार या शेयर मार्केट में सफल हो सकते हैं, क्या शिक्षा के क्षेत्र में करियर बनाने में से लाभ होगा, क्या वकालत करने में सफलता मिलेगी, जन्म चार्ट के अनुसार सेवानिवृत्ति के बाद क्या करना चाहिए।
क्या जन्म चार्ट के अनुसार सेलिब्रिटी बनना संभव है? क्या कुंडली के अनुसार चिकित्सा क्षेत्र में सफलता मिल सकती है? आदि। ऐसे बहुत से प्रश्न हैं जिसका समाधान कुंडली देख के निकाला जा सकता है। ऐसे बहुत से लोग हमें मिल जाएंगे जो व्यापार शुरू करने के बाद बर्बाद हो गए क्योंकि उन्होंने जल्दबाजी में फैसला लिया है। करियर बनाना बहुत महत्वपूर्ण है और निर्णय लेते समय ठीक से सोचना अच्छा है और परामर्श लेना भी जरूरी होता है। ऐसे में अनुभवी व्यक्ति से मिलके चर्चा अवश्य करनी चाहिए, अपने बड़ों से परामर्श लेना चाहिए, ज्योतिष से परामर्श लेना चाहिए और उसके बाद ही अपने जीवन के लिए महत्वपूर्ण फैसले लेने चाहिए। कुंडली के अनुसार नौकरी या व्यवसाय के बारे में निर्णय निर्णय लेते समय कई कारकों की जांच की जाती है, जैसे कि कुंडली में मौजूद प्रथम भाव, सातवां भाव, दसवां भाव, ग्यारहवां भाव का अध्ययन किया जाता है। बुध, बृहस्पति, शनि, सूर्य जैसे ग्रहों की शक्ति की ठीक से जांच की जाती है। ग्रहों की युति की जांच भी की जाती है और सबसे महत्वपूर्ण ये देखा जाता है कि वर्तमान में ग्रह किस चीज के लिए सपोर्ट कर रहे हैं, अर्थात नौकरी करने में सहयोग कर रहे हैं या फिर व्यवसाय करने के लिए प्रेरित कर रहे हैं। इसलिए यदि आप भ्रमित हैं तो जल्दीबाजी बिल्कुल भी ना करें, उचित मार्गदर्शन लें अनुभवी ज्योतिष से, अपने बड़ों से और उसके बाद ही करियर का चुनाव करें। तो उम्मीद है आपको इस वीडियो में career chunne के लिए क्या-क्या सावधानी रखनी चाहिए इसकी जानकारियां प्राप्त हुई होंगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः शिवाय।